प्रोब्लम 3.6 देखते हैं तुछन केता है एक negligibly small current है इसको pass की हमने एक wire से जिसका length हमें given है और cross sectional area भी uniform है जो कि 6 x 10 to power minus 7 है और resistance भी हमें given है तो assume कर लेता है कि क्या क्या हमें given चीज़े है कोई भी resistance को इस तरह से देख लेता है कुछ length होगा area होगा तो यहां पर given है length का term 15 cm और area का term है 6.0 और 10 to power minus 7 meter को square फिर कहता है resistance भी दिया हुआ है तो यह है 5 ohms what is the resistivity बहुत भी basic formula से हम कमच लेंगे तो इस तक की resistivity है और temperature नहीं change किया गया मतलब physical dimension से कोई change नहीं हो है तो हम जानते है सारे बच्चे की resistance का formula होता है r equal to rho l by a where rho is the resistivity ठीक है इसको अगर resistivity के लिए लिए लिखना चाहोगे तो कितना आ जाएगा rho is the plus rho हो जाएगा r into a divided by l और r का term दिया हुआ है 5 into area है 6.0 10 to power minus 7 और length बच्चों 15 meters में दे रखती है और यह term दी में है है तो प्रहीं को changes करने की जरूबरत नहीं है 5 तीज़ा होगा 13 में 16 है तो अंसर आ रहा है 2 into 10 to power minus 7 टीक है और resistance है तो इसका resistivity है तो इसका unit होगा ohm meters तो अपना answer final रहा है rho का term है 2 into 10 to power minus 7 ohms meter जिस विल्की ता answer ओके सब्सक्राइब कि यह हमें पता होता है basic lecture से इससे हमें row के लिए solve किया और A by L से मुझे answer मिल रहा है आईए आगे बढ़ते हैं अच्वा च्प्त्क्राइब रहा है ज्यावखे अच्वाल